Good morning students. Students, कल हम लोगों ने अपना डिमांड चैप्टर शुरू किया था, थ्योरी ऑफ डिमांड का। उसमें हम लोगों ने पढ़ लिया डिमांड क्या होती है, क्वांटिटी डिमांडेड क्या होती है, ठीक है, इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल क्या होता है और मार्केट डिमांड शेड्यूल क्या होता है। आज हम लोग पढ़ेंगे कि हम लोग का डिमांड कर्व कैसा होता है, तो डिमांड कर्व बनता कैसे है और उसकी स्लोप क्या होती है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, हम लोग का जो डिमांड कर्व होता है, डिमांड कर्व एंड स्लोप में डिमांड कर्व दो टाइप के होते हैं, ठीक है, ऐसे इंडिविजुअल डिमांड कर्व और मार्केट डिमांड कर्व। जैसे हम लोगों ने कल पढ़ा था इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल और मार्केट डिमांड शेड्यूल। जब हम इंडिविजुअल डिमांड कर्व बनाएँगे वो कैसा बनेगा, देखिए ये, ये आपका एक चार्ट है, ये एक्स एक्सेस है आपका, वाई एक्सेस है, ये है आपका जीरो। जब आपका प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कैसी हो रही है, कम हो रही है। तो आपका जो डिमांड कर्व बनेगा जब आपका, ठीक है, जब आपका प्राइस वन टू थ्री फोर हुआ तो डिमांड कम हुई। तो पहले जब वन पे था तो उसकी डिमांड कितनी थी, फोर। जब वो उसकी जब वो उसकी प्राइस एक्स थी, ये प्राइस है आपका मान लीजिए, और ये आपका क्वांटिटी है, ठीक है। जब प्राइस टू थी तो कितना था, थ्री। जब प्राइस थ्री थी तो कितना था, टू। जब प्राइस वन थी तो कितना था ये। तो इसका जो ग्राफ बनता है वो कैसा बनता है, स्ट्रेट लाइन बनती है, ठीक है। ये थोड़ा सा वैसा हो गया है, लेकिन ये बनता है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में, ठीक है। तो इंडिविजुअल डिमांड कर्व का जो, जो स्लोप बनता है वो कैसा होता है, वो बनता है स्ट्रेट लाइन, ठीक है। जो डिमांड कर्व, जो अगर इंडिविजुअल डिमांड कर्व की हम बात करेंगे तो देखिए क्या होती है, individual demand curve is a curve showing different quantities of a commodity that one particular buyer is ready to buy at different possible price. मतलब इंडिविजुअल डिमांड कर्व वो डिमांड कर्व होता है जो डिफरेंट क्वांटिटीज़ को शो करता है। कैसा, जो डिफरेंट क्वांटिटीज़ को शो करता है, चार तीन दो एक, डिफरेंट क्वांटिटीज़ को शो करता है at different quantities of a commodity that a particular buyer, particular buyer सिर्फ एक बायर मतलब individual buyer, individual buyer is ready to buy at different possible price. अलग अलग प्राइस पे देखिए, अलग अलग प्राइस पे one two three four, one two three four, अलग देखो इंडिविजुअल डिमांड का वो डिमांड कर्व होता है जो क्या कहता है, showing different quantities of a commodity, अलग अलग क्वांटिटीज़, मतलब अलग अलग क्वांटिटी हैं, showing different quantities of a commodity That a particular buyer, a particular मतलब individual buyer is ready to buy at different possible prices, अलग अलग प्राइस पे अलग अलग क्वांटिटी को ख़रीदने, ख़रीदने का जो अगर रेडी है तो वो पर्टिकुलर बायर है, इंडिविजुअल बायर है, तो उसे कहते हैं individual demand curve. Individual demand curve कैसे बनता है मैंने अभी बताया। अगर प्राइस वन है, प्राइस उसकी वन थी और क्वांटिटी कितनी डिमांड कर रहा था फोर, प्राइस टू थी तो क्वांटिटी कितनी डिमांड हुई थ्री, प्राइस थ्री थी तो क्वांटिटी डिमांड हुई टू। ठीक है, तो ये होता है आपका इंडिविजुअल demand कर्व। ठीक है, तो इस तरीके से आपका बनता है। ठीक, तो यहाँ पे देख भी लो, Demand कर्व स्लोप्स डाउनवर्ड्स, हमेशा डिमांड डाउनवर्ड स्लोप, स्लोप, अ, जो भी है आपका, अ, Demand कर्व डाउनवर्ड्स होता है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, ऊपर से नीचे के लिए, indicating inverse relationship between own price of a commodity and its quantity और प्राइस और क्वांटिटी के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप शो करता है, इसलिए डाउनवर्ड्स बनता है from left to to right. ये इतना पॉइंट आप अपनी कॉपी में नोट करेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब आते हैं हम लोग मार्केट Demand कर्व कि मार्केट Demand कर्व क्या होती है। कि market demand curve is horizontal summation of the individual demand curve, ये थोड़ा सा हॉरिजेंटल में आ जाता है। ठीक है, it shows various quantities of a commodity that a buyer in a market is ready to buy at different possible price of a commodity. क्या कहा इसने? It shows various quantities of a commodity that a buyer in a market is ready to buy at different possible price of a commodity at a point of time. जो इंडिविजुअल Demand कर्व में था वही मार्केट Demand कर्व में है। मार्केट Demand कर्व में क्या था, पहले हम गुड, पहले हम ए की बाय करेंगे, ठीक है, कंज्यूमर ए की बात करेंगे, फिर कंज्यूमर बी की बात करेंगे, दोनों का हम पहले ग्राफ बनाएँगे। ठीक है, दोनों का ग्राफ बिल्कुल सेम बनेगा, जैसा था, थोड़ा सा डिफरेंट होगा जो भी आपके पास डाटा दिया होगा उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद दोनों का एक मिक्सचर बनाएँगे हम मिला के, जैसे हम लोगों ने पहले वाले में देखा था कितना आ रहा था नाइन सेवन फाइव थ्री, जब प्राइस थी वन टू थ्री फोर तो डिमांड कितनी थी नाइन सेवन फाइव थ्री। तो देख लो वन टू थ्री फोर आपका प्राइस दिया हुआ है, ठीक है, और जब वन, जब उसकी, जब उसने प्राइस, उसकी प्राइस वन थी तो क्वांटिटी कितनी डिमांड कर रहा था नाइन, ठीक है नाइन करी, फिर टू थी तो सेवन फाइव थ्री। तो ये जो आपका ग्राफ बनता है मार्केट Demand कर्व, ये थोड़ा सा फ्लैट बनता है, हॉरिजॉन्टल बनता है। ठीक है, इस लाइन के हॉरिजॉन्टली बनता है थोड़ा सा। जो इंडिविजुअल Demand का बनता है वो स्ट्रेट लाइन होती है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन। ये जो बनता है थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल बनता है, ठीक है, तो इसको इसलिए कहा गया है horizontal submission of the individual demand curve. ठीक है, इसमें क्या शो होता है, इसमें पहले हम कंज्यूमर ए को शो करेंगे, कंज्यूमर बी का ग्राफ शो करेंगे और फिर इन दोनों का जो जोड़ के जो ग्राफ बनेगा उसको कहते हैं मार्केट डिमांड कर्व। ठीक है, ये कितनी बार भी हो सकता है, ये दो की बात नहीं है, तीन चार पाँच दस पंद्रह, लेकिन हमें हर बार ये चीज़ शो नहीं करनी है। ये चीज़ हमने आपको इसमें समझाने के लिए बताया गया है। आप डायरेक्ट मार्केट डिमांड कर्व ही बनाएंगे, डायरेक्ट इस डाटा के अकॉर्डिंग, प्राइस के अकॉर्डिंग और जो आपने जोड़ के निकाला है उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, अभी आगे आप देखोगे तो उसमें समझ में आएगा क्वेश्चन, जब इसका क्वेश्चन लगाओगे आप। ठीक है, A and B are two buyers in a market, पता था हम लोग को ए और बी दो बायर्स इन अ मार्केट में। A demand, A A's demand curve, B's demand curve, ठीक है, दोनों का डिमांड कर्व आपको दिए हुए हैं, ए का और बी का। फिर is the market demand, ठीक है, when price is one per unit, A demand four units and B demand five units. जब जब demand one one per unit थी तो ए ने कितनी डिमांड करी, फोर, बी ने कितनी डिमांड करी, फाइव, तो दोनों को जोड़ के कितना हो गया, नाइन, तो कितना हो गया, वन पे हो गया नाइन, ये बताया गया है। ठीक है, तो इसलिए इसको मार्केट डिमांड कर्व का, का, कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, जब दो जब दो मिलके बनते हैं, ठीक है, दो या दो से ज़्यादा लोग मार्केट में होते हैं और उनकी टेस्ट प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग हम जब बनाते हैं तो उसको कहते हैं मार्केट डिमांड कर्व। ठीक है, तो ये आपका कर्व के बारे में बात हो गई। इसको आप कॉपी में नोट करेंगे, ठीक है, दोनों चीज़ों को, कि इंडिविजुअल डिमांड कर्व क्या होता है और मार्केट डिमांड कर्व क्या होता है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं स्लोप कैसा होता है इसका। देखिए, slope of demand curve, demand curve normally slopes downwards, मैंने बताया आपको स्लोप डाउनवर्ड्स होता है, फ्रॉम लेफ्ट टू राइट होता है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन में होता है। ठीक है, ये सब याद रखेंगे बात बहुत अच्छे से। Indicating negative relationship between price of a commodity and its quantity, minus का साइन लग जाता है इसमें डिमांड कर्व में, delta P upon delta Q हो जाता है, इनवर्स रिलेशनशिप शो करता है। ठीक है, inverse relationship between price and quantity of a commodity. ठीक है, जब भी इसको निकालेंगे तो प्राइस ऊपर आएगा, क्वांटिटी नीचे रहेगी। Price of a commodity, price of price and quantity of a commodity कौन, ठीक है, तो ये होता है इनवर्स रिलेशनशिप, मतलब निगेटिव रिलेशनशिप शो करता है। ठीक है, slope of, slope of demand curve estimated as minus P upon Q, ये इसका फार्मूला है, इसको आप याद करेंगे। ठीक है, minus P upon Q, price upon quantity. It shows the ratio It show the ratio between change in price corresponding to a unit change in quantity demanded of a commodity. ठीक, negative sign indicate the inverse relationship between, ये, ये देखिए लिखा हुआ है negative sign indicates the inverse relationship between price and quantity demanded of a commodity. ठीक, ये देख लो यहाँ पे, ये आपका ग्राफ बना हुआ है, वाई एक्सेस है, एक्स एक्सेस है, क्वांटिटी और प्राइस। ठीक है, स्ट्रेट लाइन बनती है, डी डी एक स्ट्रेट लाइन बनती है। ठीक है, यहाँ पे आप देख लो दोनों में इन्वर्स रिलेशनशिप हो रहा है, delta P upon delta Q, A और सी, ए बी सी एक ट्रायंगल बन गया। यहाँ पे जो है कोई स्ट्रेट लाइन है और delta P upon delta Q निकालेंगे तभी ये बनेगा, मतलब A B upon B C. ठीक है, it is constant and all point. अच्छा, स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन का मतलब ये है कि यहाँ पे हर पॉइंट पे कहीं पे भी आ जाओ, कहीं पे भी आ जाओ, ये कांस्टेंट है हर जगह। ठीक है, तो it is constant and all points on the demand line because D D is linear straight line and slopes are straight line is a constant. Straight, slope of straight line जो होता है वो कहीं पे भी आप आ जाओ वहाँ पे कांस्टेंट ही रहता है। ठीक है, तो ये बताया गया है। तो स्लोप ऑफ demand का कैसा होता है, डाउनवर्ड्स होता है, और क्या करता है, इनवर्स रिलेशनशिप या नेगेटिव रिलेशनशिप शो करता है किसके बीच में, प्राइस ऑफ अ कमोडिटी और क्वांटिटी ऑफ अ कमोडिटी। क्या इसका एस्टिमेटेड क्या होती है, स्लोप ऑफ demand का estimated as minus P upon Q. ठीक है, इतनी चीज़ें याद रखोगे। नेगेटिव क्यों हो, नेगेटिव साइन क्या मतलब होता है ये बताया मैंने। दूसरी चीज़ आप याद रखोगे कि it is constant in all points. ठीक है, और कांस्टेंट क्यों होता है, because the liner straight line and slope of a straight line is constant. Slope of straight line हमेशा कांस्टेंट ही रहता है। ठीक है, तो अब हम ये हो गया आपका स्लोप। अब हम लोग बात करते हैं आज demand फंक्शन और determinants ऑफ demand. देखिए इसमें भी दो बातें होती हैं। Demand function show the relationship between demand of a commodity at various determinants. Various, अब यहाँ पे ये शो करेंगे कि demand जो है वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड होती है। ठीक है, demand किन चीज़ों से अफेक्ट करती है, किन चीज़ों पे डिपेंड होती है, यहाँ पे इसकी बात होगी। इसमें भी दो चीज़ें हैं, मैंने पहले बताया था, यहाँ पे दो हमेशा दो की बात हो रही है। तो इंडिविजुअल demand फंक्शन पहले पढ़ेंगे, फिर पढ़ेंगे मार्केट demand फंक्शन। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट करेंगे। इसका यहाँ पे ये बहुत पूछा भी जाता है क्वेश्चन। ठीक है, <coughs> सॉरी। तो हम लोग पहले शुरू करते हैं कि इंडिविजुअल demand फंक्शन क्या होता है। आइए भैया शुरू करें। देखो भाई, ये है इंडिविजुअल demand फंक्शन। ये आपको एक दिया हुआ है यहाँ पे, बहुत सिंपल है, आराम से पढ़ना, कोई टेंशन नहीं है। ठीक है, individual demand function shows how demand for a commodity By an individual consumer in a market is related to various determinants. Individual demand function में ये देखा जाता है कि डिमांड हमारी जो है उसका फंक्शन जो है वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड होता है। तो देखो डी एक्स मतलब demand of a commodity, X मतलब लगा दिया तो मतलब एक प्राइस बता दिया कि गुड एक्स का है गुड वाई का, ठीक है, कमोडिटी एक्स की बात हो रही है खाली मान लो यहाँ पे। तो demand of a commodity X is equal to function, F का मतलब होता है फंक्शन, मतलब क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, इंडिविजुअल डिमांड फंक्शन पढ़ रहे हैं ना, तो एफ का मतलब हो गया फंक्शन। पी एक्स मतलब price of good X, price of commodity X या प्राइस ऑफ गुड एक्स। देखो डिमांड हमारी जो है, ऐसा समझो D X is equal to F. D X किस पर डिपेंड कर रहा है, एक तो कर रहा है प्राइस ऑफ एक्स पे, ठीक है, दूसरा कर रहा है प्राइस ऑफ are पे, पी आर पे कर रहा है, तीसरा डिपेंड कर रहा है किस पे कर रहा है, वाई पे कर रहा है, चौथा कर रहा है टी पे, और फिर कर रहा है किस पे कर रहा है, ई पे। ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच चीज़ों पर डिपेंड करती है डिमांड। क्या प्राइस पी एक्स क्या होता है, प्राइस ऑफ एक्स, मतलब डिमांड हमारी जो है वो डिमांड ऑफ कमोडिटी एक्स जो है वो उसके प्राइस पे डिपेंड करती है। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। हमेशा आपकी डिमांड जो है वो प्राइस किसी भी उसके प्राइस पे डिपेंड करती है। आप मान लीजिए मार्केट में जाते हैं कोई सामान ख़रीदने, ठीक है, आप मार्केट गए, आपने कहा कि मुझे, मुझे जो है एक, एक मोबाइल ख़रीदना है। आप घर से सोच के गए, देख के गए थे, ऑनलाइन सर्च किया था, सब कुछ देखा था, आपने देखा था कि वो उसका प्राइस जो है दस हज़ार रुपये है। आप मार्केट गए, मार्केट में उन्होंने कहा भैया नहीं अब तो ये बारह हज़ार का आता है, बारह हज़ार का हो गया है, तो आप उस मोबाइल को ख़रीदोगे? ठीक है, नहीं ख़रीदोगे, प्राइस उसकी बढ़ गई। तो डिमांड जो है, और आप नहीं खरीदोगे, और कई लोग ऐसे होंगे जो नहीं खरीदेंगे। तो जो डिमांड है वो उस कमोडिटी के प्राइस पे डिपेंड करती है, ठीक है। तो पी का मतलब क्या हो गया, price of good, P X मतलब price of good X, P R, P R हो गया price of related goods, P, ठीक है। तो पहले देखो हम यहाँ पढ़ते हैं own price of a commodity. Own price of commodity मतलब प्राइस ऑफ गुड एक्स, मतलब ये इस यहाँ पे बात हो रही है पी एक्स की, ठीक है। तो other things being equal with a rise in own price of a commodity it depends contact in its demand contract, and with the fall in its own price the demand extends. The inverse relationship between own price of a commodity and the demand का लॉ ऑफ डिमांड। ये हम लोग लॉ ऑफ डिमांड जो है बाद में पढ़ेंगे, जो मैंने बताया वही चीज़ है, ठीक है।
फिर आता है price of related goods. Price of related goods P R, यहाँ पे बात हो रही है किसकी, पी आर की। पी आर किसे कहते हैं, price of related goods. Price of related goods मतलब होता है जब मार्केट में प्राइस कैसे है, मतलब दो तरीके के गुड्स होते हैं, सब्सटीट्यूट गुड्स और कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। सब्सटीट्यूट गुड्स कौन से होते हैं, रिलेटेड गुड्स मतलब जो हम मार्केट में सामान खरीदने जा रहे हैं उनका ऐसा तो है नहीं कि मार्केट में हमारे लिए हम, हम मार्केट से कुछ सामान खरीदने गए, जैसे हम चाय की, चाय खरीदने गए, टी खरीदने गए, तो टी, टी का सब्सटीट्यूट क्या है, कॉफ़ी है, ठीक है। हम टी का प्राइस बढ़ गया तो हम कॉफ़ी खरीद लेंगे, या कॉफ़ी का प्राइस ज़्यादा है तो हम टी खरीद लेंगे, ठीक है। तो सब्सटीट्यूट गुड्स का सब्सटीट्यूट भी डिपेंड करता है कि डिमांड क्या होगी, सब्सटीट्यूट भी ये हमें बताता है। मतलब देखो, demand of for a commodity is also influenced by change in price of their related goods. Tea के प्राइस में, टी का प्राइस और कॉफ़ी का प्राइस आपस में रिलेट करना चाहिए। अगर टी कॉफ दो टी की डिमांड कब बढ़ेगी, जब कॉफ़ी का प्राइस कम ज़्यादा हो जाएगा। मान लीजिए कॉफ़ी का प्राइस आज की डेट में सौ रुपये किलो मिल रही है, ठीक है, और टी मिल रही है पचास रुपये किलो, तो टी खूब बिक रही है। मान लीजिए टी का प्राइस हो जाए दो सौ रुपये किलो, कॉफ़ी तब भी सौ रुपये किलो हो, तो लोग टी को छोड़ के कॉफ़ी प्रेफर करेंगे क्योंकि कॉफ़ी का प्राइस कम हो, कम चल रहा है। तो price of related goods depend करता है और सब्सटीट्यूट गुड्स इसी को कहते हैं। टी जो है वो कॉफ़ी का सब्सटीट्यूट है। There are the goods which can be substituted for each other, जैसे टी और कॉफ़ी, बॉल पेन और इंक पेन। मान लीजिए अभी इंक पेन दस रुपये का मिल रहा है, बॉल पेन पाँच रुपये का है, लोग बॉल पेन खरीदते हैं, लिखते हैं। अभी बॉल पेन हो जाए बीस रुपये का, जो पाँच वाला या तीन वाला है, और इंक पेन पाँच ही रुपये का हो जाए, तो लोग इंक पेन यूज़ करने लगेंगे। इसलिए दोनों का दोनों का प्राइस जो है वो आपस में रिलेट करता है। In case of such goods, increase in the price of one cause increase in demand of for the other. एक की प्राइस बढ़ने पे दूसरे की डिमांड बढ़, बढ़, बढ़ती है। मतलब एक की प्राइस बढ़ गई तो दूसरे की प्राइस भी बढ़ जाएगी, मतलब इसकी प्राइस बढ़ गई तो इसको लोग कम खरीदेंगे, इसकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो ये कहा गया है, ठीक है। तो ये होगा सब्सटीट्यूट गुड्स। एक होता है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स जैसे आप कह दो, इसमें तो आपको एग्जांपल दिया गया है पेन और इंक का, कि मतलब अगर इंक की प्राइस बढ़ जाए तो या पेन कम यूज़ कम करोगे, क्योंकि पेन में या इंक ही होती जो कुछ होता है, ठीक है। ब्रेड बटर हो गया। तो सबसे अच्छा तो एग्जाम्पल है मुझे जो लगता है वो है जैसे बाइक।
बाइक अपने आप में क्या है, कुछ भी नहीं है, अगर उसको क्या ना मिले, पेट्रोल, ठीक है। बाइक किससे रिलेट करती है, पेट्रोल से। तो बाइक का कॉम्प्लीमेंट्री गुड क्या हो गया, पेट्रोल। पेट्रोल आज की डेट में सत्तर रुपये में है, अभी जो हो जाए एक सौ, एक सौ सत्तर में, आप बाइक चलाओगे? नहीं चलाओगे। तो, तो प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स में आता है कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स भी आपका सही हो। तो complementary goods are those goods which complete the demand for each other. Bike तो है वो है आपके पास, लेकिन पेट्रोल के दाम बढ़ जाएँगे तो आप बाइक चलाना कम करोगे भैया, सही बात है। तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स और सब्सटीट्यूट गुड्स, ये दो गुड्स होते हैं जिसके ऊपर डिमांड हमारी डिपेंड करती है, ठीक है। अब तीसरी बात है वाई। वाई मतलब होता है, यहाँ पे आपको डिफरेंस दिया हुआ है, ये आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। मैंने जो बताया वही चीज़ है इसमें दोनों में। Example tea, coffee, Pepsi, Coke, ball pen, ink pen, यहाँ पे एग्जाम्पल आपको दे दिया है pen, ink, bread butter, car petrol, देखो कार पेट्रोल आ गया। तो ये आपके, ये है वाई, इसे कहते हैं वाई से डिनोट। इनकम को किससे डिनोट किया जाता है, वाई से। इनकम पे भैया बहुत डिपेंड करती है आपकी डिमांड। कैसे, आज आपकी इनकम दस हज़ार रुपये है, ठीक है, आपकी डिमांड, आप डिमांड कर रहे हो किसी का, उस किसी कमोडिटी के लिए सौ यूनिट्स, यही आपकी डिमांड, आपकी इनकम बढ़ जाए दस हज़ार से हो जाए कितनी हो जाए, मान लो बीस हज़ार हो गई, तो आप जो कमोडिटी यूज़ कर रहे हो उसकी डिमांड आप बढ़ा दोगे, जाहिर सी बात है आपकी इनकम बढ़ गई, डिमांड कमोडिटी की बढ़ जाएगी। इनकम कम है डिमांड कम होगी, सिंपल बात समझ लो, ठीक है। तो income of for of consumer, change in income of, of the consumer also influence his demand of for different goods, ठीक है। अभी आप मार्केट जाते हो, मार्केट में आप गए, आपने कहा मोबाइल ख़रीदना है, कोई मैंने एग्जाम्पल लिया मोबाइल, आप मोबाइल ख़रीदने गए, दस हज़ार का मोबाइल है, आपने कहा यार, यार मोबाइल तो दस हज़ार का है मैं ख़रीद लूँगा। मार्केट गए, वो मोबाइल हो गया बारह हज़ार का, तो लेकिन आपकी इनकम तो दस ही हज़ार है, दस हज़ार के ऊपर आप ख़रीद ही नहीं सकते, बारह हज़ार की चीज़ आप कैसे ख़रीदोगे, तो आप उसको नहीं खरीदोगे, आपकी डिमांड कम हो जाएगी उसकी, उसकी, ठीक है। तो demand of nominal goods tends to increase with increase in income, ठीक है। On the other hand the demand of inferior goods like coarse grains tends to decrease with increase in income and vice versa, ठीक है। तो इंफीरियर गुड्स और नॉमिनल गुड्स, नॉमिनल गुड्स जो होते हैं वो होते हैं there are is positive relationship between income and quantity of a commodity, ठीक है। ये जो है इन, इन क्वांटिटी और प्राइस में, ठीक है, इन, जो है इनकम में जो है वो पॉजिटिव, पॉजिटिव रिलेशनशिप शो करते हैं। इन्फीरियर गुड्स जो होते हैं वो नेगेटिव रिलेशनशिप शो करते हैं, ठीक है। इनकम इफेक्ट्स पॉजिटिव, इनमें मतलब इनकम बढ़ी तो डिमांड भी बढ़ती है, ठीक है। इसकी इनकम बढ़ जाती है तो नॉमिनल गुड्स की डिमांड भी बढ़ जाती है, लेकिन और इसमें क्या होता है, income effect is negative, income बढ़ी डिमांड बढ़ी तो इनकम कम हो गई, ठीक है। डिमांड कम होती है तो इनकम बढ़ती है, डिमांड इनकम कम हो गई डिमांड बढ़ गई। इसमें इनकम बढ़ती डिमांड दोनों ऊपर चढ़ते हैं, पॉजिटिव रिलेशनशिप है। इनकम बढ़ेगी डिमांड बढ़ेगी, इसमें इनकम बढ़ेगी सॉरी इनकम कम होगी डिमांड बढ़ेगी, इनकम कम हुई डिमांड बढ़ेगी, निगेटिव रिलेशनशिप है। इनकम कम हुई डिमांड बढ़ी, ऐसे होता है, ठीक है। नॉमिनल गुड्स में भी may or may not be at initials of life, income घटेगी बढ़ेगी जैसा भी होगा, ये इन पर कोई चेंज नहीं हो रहा है। और इस इंफीरियर गुड्स में essential life, in other, other words people buy inferior goods largely because these are essential like corn grains और कोजी क्लोथ्स, ये सब चीज़ें होती हैं ये इंफीरियर गुड्स में आती हैं, ठीक है। तो ये आपका नॉमिनल गुड्स और इंफीरियर गुड्स का हो गया, ये भी आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तीसरा होता है टेस्ट। कंज्यूमर का टेस्ट पे डिपेंड करती है आपकी <coughs> सॉरी डिमांड जो है वो कंज्यूमर के टेस्ट और प्रेफरेंस पे डिपेंड करती है कि कंज्यूमर का टेस्ट क्या है, वो उस गुड्स किसी भी जो गुड्स खरीदना खरीद खरीद रहा है, क्या वो उसे खरीदना चाहता है कि नहीं चाहता है, कंज्यूमर कौन सा गुड खरीदना चाहता है ज़्यादा, मार्केट में कोई दूसरा गुड अवेलेबल है लेकिन उसको वही गुड चाहिए जो उसको जो उसकी टेस्ट को प्रेफरेंस करता है, प्रेफर करता है, जो वो प्रेफर करता है वही चीज़ चाहिए। जैसे the demand for goods and services also depends on individual taste and preference, मतलब taste and preference of the consumers are influenced by advertisement. देख लो भैया, सबसे ज़्यादा आपका मान लो आप कोई टेस्ट कोई मतलब एक गुड्स हैं या एक प्रोडक्ट है जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, आप वही प्रोडक्ट हमेशा खरीदते हो, ठीक है। अब आपने कोई किसी चीज़ का एडवर्टाइजमेंट देखा जो उस गुड का सप्लीमेंट्री या या सब्सटीट्यूट हो गया, तो आपने कहा यार चलो आज इसको भी मैं खरीद के देखता हूँ, ठीक है, मेरा टेस्ट चेंज हो गया। तो कंज्यूमर जो है वो जो है वो उसके टेस्ट के अकॉर्डिंग उसका डिमांड किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड पे डिपेंड होता है, ठीक है। अगर टेस्ट चेंज हो गया तो उसकी डिमांड कम कर देगा, वो दूसरा गुड खरीदने लगेगा। तो वो सब चीज़ें एडवर्टाइजमेंट के ज़रिए चेंज हो जाती हैं। चेंज इन फैशन, मान लीजिए आज आप पैंट शर्ट पहनते थे पहले लोग, अब जो है पैंट शर्ट का ज़माना थोड़ा कम हो गया है, अब जीन्स चलने लगी हैं, टी शर्ट चलने लगी हैं। तो change in fashion, climate, new invest, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में। Other thing being equal, demand for those goods increase for which consumer develop strong taste and preference. देखो उन चीज़ों का डिमांड ज़्यादा बढ़ती है जिनकी जिनके उन चीज़ों की डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी जिनका कंज्यूमर का टेस्ट और प्रेफरेंस ज़्यादा होगा इनकी तरफ। मान लीजिए कुछ कई लोग हैं जो अंकल चिप्स ही खाते हैं, ठीक है, अंकल चिप्स पाँच रुपये का आ रहा है, कोई टेंशन नहीं, अंकल चिप्स खा रहे हैं, बहुत टाइम से खा रहे हैं, सालों से खा रहे हैं। अब यार मार्केट में दूसरा कोई प्रोडक्ट आ गया, बिंगो आ गया, ठीक है, लोगों ने कहा यार उसको भी खा के देखा, ये भी टेस्ट अच्छा लगा, तो अब क्या हुआ, इसकी डिमांड कम हो जाएगी, इसके प्रेफरेंस डिमांड बढ़ जाएगी। क्यों? लोगों ने टेस्ट चेंज कर दिया अपना, किसकी तरफ, अंकल चिप्स से आ गया बिंगो की तरफ, तो ये टेस्ट चेंज हो गया लोगों का, तो अंकल चिप्स की डिमांड कम हो गई और इस बिंगो की डिमांड बढ़ गई। तो ये होता है टेस्ट एंड प्रेफरेंस। और लास्ट होता है एक्स, इसको डिनोट करते हैं ई से, एक्सपेक्टेशंस। ई को क्या कहते हैं, एक्सपेक्टेशंस। मतलब हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है उस प्रोडक्ट और प्रोडक्ट की तरफ। मतलब if the consumer expect a significant change in the availability of the concern commodity in the near future, he may decide to change his present demand for the commodity. ठीक है, एक्सपेक्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है किसी भी डिमांड, किसी भी प्रोडक्ट के डिमांड को चेंज करने के लिए। डिमांड जो है वो कंज्यूमर के एक्सपेक्टेशन पे भी डिपेंड करती है। ठीक है, कंज्यूमर क्या एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट कर रहा है उस प्रोडक्ट से, ठीक है, उसके ऊपर भी डिपेंड होती है। तो हम लोगों ने आज पढ़ा इंडिविजुअल डिमांड फंक्शन। ऐसा है हम लोग आज इतना ही रखते हैं, ठीक है। मार्केट डिमांड फंक्शन पढ़ाने पहुंच जाऊंगा, ये थोड़ा बढ़ जाता है और टाइम हो जाएगा ज़्यादा, वीडियो हो जाएगी बहुत ज़्यादा लंबी, ठीक है। छब्बीस मिनट की वैसे ही हो गई है और ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी तो आप लोग हमें पता है पढ़ोगे भी नहीं, इतनी लंबी बोरिंग वीडियो हो जाती है तो आप लोग पढ़ोगे भी नहीं। तो मार्केट डिमांड फंक्शन जो है इसे मैं कल की वीडियो में बताऊंगा। इसमें सब कुछ सेम है, खाली एन ओ और ओ का ही डी का ही फ़र्क है, बताओ तो बता दूँ यार, ख़त्म करूँ उसको भी, ठीक है। देखो सब कुछ सेम रहता है, सुनो सब कुछ सेम है, ठीक है, यहाँ तक पूरा सेम है। जो इंडिविजुअल में खाली एन और वाई डी बढ़ जाता है। एन का मतलब होता है पॉपुलेशन और वाई डी का मतलब होता है देखो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, ठीक है। एन का मतलब पॉपुलेशन और वाई डी का मतलब distribution of income. Population market में क्या होता है, सब कुछ सेम है, मार्केट में बस पॉपुलेशन चेंज कर देती है। Demand increase with increase in the number of buyers. अब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो बायर्स बढ़ेंगे, ठीक है, कंज्यूमर बढ़ेंगे, तो कंज्यूमर बढ़ेंगे तो तो जो है अ, किसी प्रोडक्ट की या कमोडिटी की डिमांड जो है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। Example, owing to the substantial increase in the number of buyer, the demand of a car of, देखो मा-, अब मान लीजिए अभी तक तो जो था कि कार जो थी वो सौ बिकती थी, ठीक है, तो पॉपुलेशन थी एक लाख, अब पॉपुलेशन हो गई दो लाख, तो कार की डिमांड बढ़ जाएगी, कार की डिमांड बढ़ जाएगी, क्यों? लोग कार ज़्यादा खरीदेंगे, कार की डिमांड बढ़ जाएगी, तो पॉपुलेशन के साइज़ पे भी कार का जो डिमांड है वो डिपेंड करती है। और एक होता है वाई डी, वाई डी होता है distribution of income. Distribution of income मतलब जो हमारी इनकम है वो हम किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। मार्केट डिमांड में, market demand is also influenced by the distribution of income in the society. If redistribution of the income increase inequality, ठीक है, it expect to rise. देखो ऐसा होता है, इनकम किस तरीके से हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है, rich become richer, poor become poor, जो रिच हो रहा है, जो रिच है वो रिच होता जा रहा है, पुअर जो है वो और पुअर होता जा रहा है, ठीक है, luxury of demand goods, demand of luxury goods बढ़ती जा रही है, ठीक है, तो इन सब चीज़ों के बारे में बताया जाता है। तो ये है इसके इन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम पे भी हमारी डिमांड जो है वो डिपेंड करती है। तो क्या-क्या बातें हो गई आज? पहले हम लोगों ने पढ़ा कि हम लोग का डिमांड कर्व क्या होता है और उसका स्लोप क्या होता है। डिमांड कर्व क्या होता है, individual demand curve, market demand curve. Individual demand curve क्या होता है मैंने बताया आपको, कॉपी में नोट करिएगा सब कुछ, ठीक है। स्ट्रेट लाइन होती है, इन सब के बारे में बताया, ठीक है। डिमांड कर्व कैसा होता है, स्लोप डाउनवर्ड्स होता है, ये बताया। फिर मार्केट डिमांड कर्व क्या होती है, मार्केट डिमांड कर्व होती है कि क्वांटिटी जब अब जब मार्केट के बारे में बात होती है, इसमें कंज्यूमर ए कंज्यूमर बी, और जो होता है मार्केट डिमांड कर्व जो होता है वो हॉरिजॉन्टली थोड़ा फ्लैटर होता है, फ्लैट होता है, ठीक है, in in comparison to individual, ठीक है। और उसके बाद मैंने बताया स्लोप, स्लोप जो होता है वो डाउनवर्ड्स होता है, negative inverse negative relationship show करता है between price of a commodity and its quantity of a commodity, ठीक है। निगेटिव मतलब माइनस पी अपॉन क्यू हो जाता है, प्राइस अपॉन क्वान्टिटी हो जाता है। कांस्टेंट रहता है क्योंकि स्ट्रेट लाइन पे हमेशा जो भी पॉइंट होगा वो कांस्टेंट ही होगा। फिर हम लोगों ने पढ़ा डिमांड फंक्शन क्या होता है। डिमांड फंक्शन दो टाइप के होते हैं, इंडिविजुअल डिमांड फंक्शन और market demand function. Individual demand function क्या होता है, D X equal to F P X P R Y T E. P X D X मतलब डी एक्स मतलब होता है demand of a commodity X, F मतलब function, price X, P X मतलब price of X, P R मतलब price of related goods, Y मतलब इनकम, टी मतलब टेस्ट और ई मतलब एक्सपेक्टेशन, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने आपको डिटेल में समझा दिया है पूरा, ठीक है। और इसके बाद होता है मार्केट डिमांड फंक्शन, सब कुछ सेम है। मार्केट में एम डी एक्स हो जाता है is equal to is equal to function price of X, price of related goods, Y मतलब इनकम, टी मतलब टेस्ट, ई मतलब एक्सपेक्टेशन। बस दो चीज़ें इसमें और बढ़ जाती हैं, एन मतलब इनकम और Y of distribution of income. N मतलब पॉपुलेशन और वाई मतलब वाई डी मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, ठीक है। तो ये आपका हो गया भैया आज इतना अपन काम। कल हम लोग क्या पढ़ेंगे, अपना इस चैप्टर का थोड़ा सा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, लॉ ऑफ demand क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक। तो आज का भैया वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, लेकिन आप इसको वीडियो को बहुत जो देखिएगा पूरा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक्स हैं जो आपके कवर हो रहे हैं। सिंपल है यार, ज़्यादा टफ भी नहीं है, बहुत आसानी से समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी का जो है हम लोग कल पढ़ाएंगे, ठीक है। Thank you class. बाकी जो है आप अपने कॉपी में इसको नोट करते रहिए, ठीक है, कॉपी चेकिंग भी होगी, सब कुछ होगा, ठीक है। Thank you class.